जहिंद आज हम इस वीडियो पे Air Force Navy NDA Class 12 Complete Physics मतलब की पूरी Physics कराई जाएजी जो की आपके इंडिये Air Force Navy सभी एक्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है PDF के साथ कराई जाएगी और आपको ये PDF टेलिग्राम में मिल जाएगी लिंक डिस्किप्शन में है तो जाके जोइन करने चलिए श्टार्ट करते हैं आज Class 1 है पहले पूरे कॉंसेप्ट होंगे इसके बाद में हम करेंगे क्या Practice ठीक है तो देखिएगा चलिए तो श्टार्ट करते हैं तो यहाँ पास हम बता दें Physics का Class 1 है और यहाँ पे Charge and Electric Field जो आपका Chapter 1 है Physics का Class 12 का 11 का इसके बाद होगा उसका Part 1 लेके आए हैं तो चलिए बने रहे वीडियो पे वीडियो पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगी चलिए स्टार्ट करते हैं आगे बढ़िए पहला आपका Topic है हमारा पहला Topic है जो की एयरफोर्स में लगभग ये Question आता रहता है कि जो Electric Charge क्या है तो छोटी छोटी सभी Definitions है इसमें से सबसे पहले Electric Charge बन रहा है तो Electric Charge को देखते हैं क्या है इसमें लिखा है चार्ज इजब प्रोपार्टी एसोसियेटिव बित मैटर डियू टू वीच इच प्रेडूश्ट एंड एक्सपीरियन्स इलक्टिक फिल्ड एन मैंग्नेटिक फिल्ड मतलब यह बोल रहा है देखें में चीज क्या है यह जो आपको डिफिनीशन में जरूरी नहीं है कि आप यह जाने है चार्ज क्या है तो देखें चार्ज क्या है इसमें यह दिया हुआ है कि चार्ज जो है एक ऐसा प्रोडेक्ट है जो को प्रेड्यूस होता है और एक्सपीरियन्स करता है इलक्ट्रिक फिल्ड और मैंग्नेटिक फिल्ड को मतलब यह कि आप electric field और magnetic field जो आप class 12 में पढ़े थे तो वहीं पे जो electric field और magnetic field एफेक्ट होता है उसी को charge बोलते हैं मतलब यह मान लिजे electric field इस प्रकारबानी हुई है और यह magnetic field है electric field को E से लिखते है magnetic field को B से अब इन में charge जवाब रखेंगे मान लिजे क्यों इसमें रखें क्यों इसमें रखें क्यों क्या करेगा मेरे भाई effect करता है तो बस इसी को आप note कर लीजिएगा अब exam में आपका question क्या बनेगा देखें यहांस properties कोई भी नहीं बनेगा बस आपको basic concept बताए जा रहे है important इसके concept है के वाल इतना जानेगे कि charge यह हुआ और notes में आप एक चीज लिखेंगे कि दिखें यदि same charge होंगे जैसे positive और positive charge है तो वो repel करेंगे ध्यान दीजिएगा sorry जैसे positive और positive charge है तो वो जो है वो repel करेंगे एक दूसरे को और positive negative है या कि negative positive है तो वो attract करेंगे आपका most repeated question है आपके air force exam के लिए positive positive charge या negative negative charge मतलब यह कि same charge जब होंगे तो repel करेंगे और सर अलग अलग charge होंगे तो वो क्या करेंगे attract करेंगे यह आपके लिए basic चीजे हैं इतना चीज आपको तो पता होगा और इस charge बाले topic से सबसे important यह है कि same charge जब होंगे वो repel करेंगे और जो other charge होंगे positive negative तो attract करते हैं इसके बाद में connector और insulator क्या होता है तो छोटी बाद में बोलता हूँ connector वो चीज है जो electric field जिसमें pass हो सकती है insulator वो चीज है जिसमें electric field passes नहीं हो सकती है तो यहाँ पर definition लिखी definition आपको पढ़ लेना है बाद की conductor क्या है metal ओटल हो गए insulator क्या है जैसे रवाड हो गई और बूड हो गई लकडी हो गई तो यह सब हो जाते है insulator में तो इसमें आपको क्या concept मिला conductor and insulator जानगए कैसे होता है इसके बाद हमेशा जानगेगा कि transfer of electron देखे हमेशा कभी भी कोई conductor charge होगा तो उसके लिए responsible काउन होगा electron note कर लीजिए मैं पहले बता रहा हूँ अभी बता रहा हूँ अच्छे से note कर गएगा कि किसी भी body को charge करने में या discharge करने में किसी भी body को हिंदी में ही लिख लीजिए very important question जब आपकी practice class होगी तब आपको पता चलेगा कितना important है तो हिंदी में आप लिख लीजिए जब किसी चार्ज किसी conductor को attract charge करेंगे या कि discharge करेंगे मतलब कि charge करेंगे उसमें charge ला रहे हैं या कि charge उससे हटाएंगे charge उससे हटाएंगे तो क्या होगा हमेशा electron ही responsible होगा ठीक है मतलब electron ही उसके लिए जरूरी होगा मतलब charge आएगा मतलब electron आएगा electron मालो इस तरह आया तो यह charge हो जाएगा और electrone यहाँ से निकल जाएगा तो यह discharge हो जाएगा तो यह आपके लिए important चीज है सबसे important चीज है कि electrone ही charge और discharge में responsible होते हैं अब सर, add activate of charge क्या होती है सर एड activate of charge का मतलब यह होता है कि चार्ज का मतलब देखे Addictivity of Charge का मतलब मैं आपको समझा रहा हूँ यहाँ पास Addictivity of Charge का मतलब क्या होता है जैसे आपको ऐसे ऐसे खूब सारे Charge Q1, Q2, Q3 ऐसे ऐसे आपको Charge Given है तो इनका कोई सम आपको पूझ लेगा तो Q is equal to आप लिखेंगे Q1 plus Q2 plus Q3 ऐसे आपको Charge को Plus करना है तो चाओ था जो पॉइंट है इसमें यही है Addictivity of Charge का मतलब यही है कि जो Charge है जो Charge है उसको इस तरह सम किया जाता है ठीक है मतलब Q1, Q2, Q2, Q3 और Q1 तक प्लस अभी किया देंगे मतलब अलग-अलग Charge Plus कर देंगे ठीक है यह चीज इंपॉर्टन है Air Force में आले इस चे कुश्चन आया है और आपको वही टॉपिक करा जाएगा जो Air Force में आये है कंप्लीट से लेवस करा जाएगा यहाँ पे देखिए एक चीज मैं आपको बता दूँ आपको याद करने के लिए यहाँ पे ध्यान सेद़ है आप देखेंगे यहाँ पे लिखाए Charger or Scalar Charger जो है Scalar quantity होती है अब एक चीज आप याद कर लीजिए यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको पहला चीज पहला चीज मैं क्या कहता हूँ कि चार्ज जो है Scalar है पहला चीज याद कर लीजिए इसकी उनिट जो है कुलांब है कुलांब आप स्पेलिंग देख लीजिएगा PDF में लिखने में थोड़ा दिक्का जाती है मुबाल से वीडियो बन रहा है थोड़ा सपोर्ट करिएगा नोट्स आपको एजिटिद दिवाई जा रही है तो आप सोच सकते हैं टाइपिंग करने में कितनी दिक्का दे जाती है तो डाइरेक्ट नोट्स हैं और डाइमेंशन जो होता है डाइमेंशनल फार्मूला मैं बताए दे रहा हूँ आपको डाइमेंशनल फार्मूला डाइमेंशनल जो होगा वो होगा A और T 80 dimension होगा कहां से आता है मैं आपको जरूर बताऊंगा कि बला भी याद कर लीजिए 80 हो जाएगा इच्ची जाओ नोट करने वाली बात यह हो जाएगी लिख लीजिए NDA का question है NDA 2018 का question है Charge to head velocity पे depend नहीं करेगा Charge does not depends on velocity Charge velocity पे depend नहीं करता है मतलब यह Charge velocity पे depend नहीं करता है इसका मतलब यह हो जाएगा कि देखिएगा Charge does not depends on velocity मतलब यह हो जाएगा कि देखिए Does not depends on velocity velocity पे depend नहीं करेगा मतलब यह जो charge है चार्ज जो है वो air में जितना होगा उतना ही चार्ज मीडिएम में होगा है क्योंकि चार्ज बैलो सिटी पे depending नहीं करता है चार्ज क्या करता है मतलब यह कि जितना Air में चार्ज होगा माली जी कोई चार्ज है वो Air पे आपको question इस प्रकार इससे बना था कि कोई चार्ज है एयर में वो 5 कुलाम चार्ज है 5 कुलाम चार्ज है 5 क्या है magnitude है यह unit है चार्ज की कुलाम तो 5 कुलाम एयर में कोई connector चार्ज है और उसे यदि वाटर में रख दिया जाए तो कितना चार्ज होगा तो मेरे भाई वो 5 कुलाम होगा क्योंकि चार्ज मीडियम पे डिपेंड नही करता है चाहे वो error में रहे चाहे water में रहे चाहे आग में रहे चाहे कहीं रख दीजिए यदि वो error में 5 है तो वो medium में भी 5 होगा इस चीज़ को आपको basic ध्यान देनी है तो आपको I hope आपको पूरा वीडियो पसंद आया है वीडियो आपको आपको इतना ही नोट्स करना है पहला वीडियो बिल्कुन छोटा सा है अब इसके बाद में जितने भी वीडियो होंगे कम सकम 20-25 मिनट के होंगे डेली आपको क्लास लेना है डेली आपको वीडियो मिलेंगे तो आपको पूरी क्लास लेना है इस वीडियो में इतना ही जहिन और ध्यान से कुस्चन करते रहे है जिस प्रकार बताया जाएगा अल्रेडी नोट्स आप बनाईए अच्छे से कंप्लेट से ले बस करा जाएगा इसको टाइपिंग नोट्स से से ही ये टाइपिंग कराई जाएगी जो नोट्स होती है एरफोर्स नेवी अन्डिये लिए कोचिंगों में जो नोट्स बनाई जाते है उससे ही ये टाइपिंग बनाई गई है तो चलिए इस वीडियो में इतना ही जाहिन और प्रैक्टिस होगी आपको तो जब आप अच्छे से कंसेप्ट पढ़ेंगे तब ही आपसे प्रैक्टिस आएगी ठीक है तो अच्छे से कंसेप्ट पढ़िए बस मैं इतना ही बोलूँगा जलिए जाहिने